हेलो फ्रेंड, आप सबका फील्ड कमांड चैनल में स्वागत है और इस वीडियो के जरिए आप समझेंगे कि जो S M P S जो power supply होता है उस power supply के साथ लगा हुआ optocoupler है सही है या ख़राब है, इसकी जांच हम लोग कैसे किट में लगा लगाया चेक करेंगे उसके बारे में जान पाएंगे। अक्सर होता यह है कि जब कभी भी स्विचिंग के लिए जो आईसी लगा होता है, आईसी अगर ख़राब हो जाता है किसी कारणवश, तो उस स्थिति में आईसी के साथ साथ optocoupler भी ख़राब हो जाता है। तो अगर आईसी को बदलने के साथ साथ optocoupler की अगर जांच नहीं करते हैं तो जब कभी भी आईसी लगाएंगे अगर optocoupler ख़राब होगा तो उस स्थिति में दोबारा जो है आईसी आपका ख़राब हो सकता है। तो आईसी को लगाने से पहले कभी भी आईसी अगर चेंज कर रहे हैं तो आईसी को बदलने से पहले हम लोग optocoupler की जांच कर लेते हैं। तो किट में लगा लगाए optocoupler की कैसे जांच करेंगे इसके बारे में इस वीडियो के जरिए हम लोग समझ पाएंगे। यहाँ देखेंगे कि CRT TV के किट में भी S M P S power supply के साथ यहाँ optocoupler यूज़ किया गया है। तो यहाँ जो एस टी आर यूज़ किया गया है, अगर एस टी आर किसी कारणवश खराब हो जाता है, चाहे वो किसी भी नंबर का लगा हुआ हो, तो एस टी आर अगर खराब हो जाता है तो एस टी आर को बदलने से पहले यहाँ लगा हुआ optocoupler की जांच हम लोग कर लेते हैं कि optocoupler सही है कि नहीं है। अगर optocoupler खराब होगा तो उस स्थिति में नया एस टी आर जैसे ही लगाएंगे तो वो एस टी आर खराब हो सकता है। तो किस प्रकार से किट में लगा लगाया हम लोग optocoupler की जांच करेंगे इस वीडियो के जरिए हम लोग समझ पाएंगे। optocoupler का आंतरिक बनावट में यहाँ समझेंगे कि optocoupler से कुल चार लेग निकले होते हैं, चार पिन निकले होते हैं। तो उसमें एक नंबर पिन उसे मानते हैं जहां बिंदु बना होता है। optocoupler के एक तरफ पॉइंट बना होता है, बिंदु बना होता है, जहां बिंदु बना होता है उसको एक नंबर पॉइंट मानते हैं। उसके बाद दो, उसके बाद तीन, उसके बाद चार नंबर पिन होते हैं। तो यहाँ देखेंगे कि एक नंबर जो पिन होता है और दो नंबर जो पिन होता है वो जो है दोनों पिन है optocoupler के अंदर एक एलईडी लगा होता है, एलईडी से जुड़े होते हैं एक और दो नंबर पिन। एक नंबर पिन एलईडी के एनोड से जुड़ा होता है और जबकि दो नंबर पिन एलईडी के कैथोड से जुड़ा होता है। यहाँ हम लोग पॉजिटिव सप्लाई देना होता है और जब यहाँ निगेटिव देते हैं तो इसके अंदर लगा हुआ एलईडी जलता है, यानी कि ग्लो करता है। तो यहाँ जैसे ही जो है एलईडी ग्लो करेगा तो उस स्थिति में optocoupler के अंदर लगा हुआ फोटो ट्रांजिस्टर, optocoupler के अंदर लगा हुआ जो फोटो ट्रांजिस्टर होता है उसका एमीटर इस optocoupler के टर्मिनल नंबर तीन से जुड़ा होता है और जबकि उसका कलेक्टर, फोटो ट्रांजिस्टर का कलेक्टर optocoupler के पिन नंबर चार से जुड़ा होता है। तो जैसे ही यहाँ पॉजिटिव एक नंबर पिन को पॉजिटिव देते हैं और दो नंबर पिन को जब निगेटिव देते हैं तो उस स्थिति में यहाँ जो optocoupler होगा उस optocoupler के अंदर लगा हुआ एलईडी जलने लगता है, यानी कि ग्लो करता है। और जैसे ही ग्लो करता है तो इससे निकलने वाला लाइट इस फोटो ट्रांजिस्टर को चला जाता है और फोटो ट्रांजिस्टर का दोनों जो लेग होते हैं, यह इमीटर है और ये कलेक्टर लेग है। इमीटर और कलेक्टर दोनों लेग आपस में सट जाते हैं। कब सटेंगे? जब यहाँ पॉजिटिव और यहाँ निगेटिव देंगे तो उस स्थिति में इसके दोनों लेग आपस में सट जाते हैं। मल्टीमीटर को डायोड में फिट कर देंगे और फिट करने के बाद हम लोग क्या करेंगे कि मल्टीमीटर के एक प्रोब को यहाँ और एक प्रोब को यहाँ रखेंगे, मल्टीमीटर की एक प्रोब को यहाँ रखेंगे और एक प्रोब को यहाँ रखेंगे। तो एक तरफ से रखेंगे तो आप देखेंगे कि मल्टीमीटर पर आपको रीडिंग प्राप्त होगी, और जब इसके मल्टीमीटर के तार को जब पलट देंगे तो उस स्थिति में रीडिंग प्राप्त नहीं होनी चाहिए, यानी कि एक तरफ से रीडिंग प्राप्त होनी चाहिए और एक तरफ से रीडिंग प्राप्त नहीं होनी चाहिए। क्योंकि डायोड में, डायोड की जब हम जांच करते हैं, जो एलईडी होता है, जो एलईडी की जांच करते हैं तो आप देखेंगे कि डायोड के रेंज में जब एलईडी की जांच कीजिएगा तो एक तरफ से आपको रीडिंग प्राप्त होती है और एक तरफ से रीडिंग प्राप्त नहीं होती है। और साथ ही साथ यहाँ देखेंगे कि इसके तीन और चार ट्रांजिस्टर, जो इसके अंदर जो फोटो ट्रांजिस्टर लगा होता है, उस फोटो ट्रांजिस्टर का जो इमीटर होता है वो तीन से जुड़ा होता है, और जबकि कलेक्टर जो होता है वो पिन नंबर चार जुड़ा होता है। तो किसी भी परिस्थिति में optocoupler के तीन और चार नंबर लेग आपस में कंटिन्यूटी शो नहीं करनी चाहिए। अगर कंटिन्यूटी शो करे तो ये समझेंगे कि आपका जो या इसमें जो लगा हुआ जो optocoupler के अंदर जो लगा हुआ ट्रांजिस्टर जो होगा, फोटो ट्रांजिस्टर होगा, उसको हम लोग खराब मानेंगे। तो इस प्रकार से मल्टीमीटर के द्वारा इसकी हम लोग जाँच करते हैं। तो किट में किस प्रकार से लगा लगाया हम लोग जाँच करेंगे उसके बारे में जो है इस वीडियो के जरिए हम लोग समझेंगे। इस डीटीएच के power supply में देखेंगे कि यहाँ पर optocoupler यूज़ किया गया है। तो इस optocoupler को लगा लगाया हम लोग किस प्रकार से जांच करेंगे, कब जांच करेंगे, जब कभी भी आईसी अगर ख़राब हो जाए तो उस स्थिति में आईसी को बदलने से पहले optocoupler की जांच निश्चित रूप से कर लेते हैं, क्योंकि अगर optocoupler खराब होगा तो नया आईसी जब लगाएंगे तो वो आईसी भी आपका खराब हो सकता है। तो यहाँ जो है इस optocoupler की जांच करने के लिए सबसे पहले इसके पॉइंट के बारे में जानेंगे कि कौन पॉइंट नंबर वन है, कौन दो, कौन तीन और कौन चार है। तो देखिएगा कि यहाँ पर बिंदु बना हुआ है, जहाँ बिंदु बना होता है उसको एक नंबर मानते हैं, जहाँ पर पॉइंट बना होता है उसको एक, इसके बाद यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन और यहाँ पर चार। तो इस पीसीबी साइड से देखेंगे कि यहाँ पर optocoupler यूज़ किया गया है और इस optocoupler में यहाँ टर्मिनल नंबर एक है, यहाँ पर दो, यहाँ पर तीन और यहाँ पर चार है। optocoupler के एक नंबर टर्मिनल को पॉजिटिव सप्लाई देते हैं, यहाँ से यहाँ एक रजिस्टर के द्वारा पॉजिटिव देते हैं, जबकि दो नंबर को निगेटिव देते हैं। जब पॉजिटिव और निगेटिव देते हैं तो उस स्थिति में optocoupler के तीन और चार नंबर लेग आपस में सटने का काम करते हैं। कब? जब पॉजिटिव निगेटिव देंगे तो दोनों लेग सटेंगे और जब नहीं देंगे सप्लाई तो दोनों लेग हट जाएंगे। तो यहाँ पर optocoupler को पीसीबी में लगे हुए कब जांच करना है, जब कभी भी आईसी अगर ख़राब हो जाए तो आईसी को बदलने से पहले, आईसी नया लगाने से पहले हम लोग पहले optocoupler की भी जांच कर लेते हैं कि optocoupler सही है कि नहीं है। नहीं तो अगर optocoupler ख़राब होगा तो उस स्थिति में यहाँ पर आईसी जैसी लगाएंगे तो वो आईसी ख़राब हो जा-, हो सकता है। तो यहाँ पर क्या करेंगे कि optocoupler के किसी एक लेग का कनेक्शन अन्य कंपोनेंट से काट देंगे। तो देखिएगा कि यहाँ पर optocoupler के चार नंबर टर्मिनल का कनेक्शन यहाँ से यहाँ डिस्कनेक्ट कर दिया गया है। आईसी की तरफ जो जा रहा है ट्रे के, उस ट्रे को हम काट दिए हैं।
क्यों? ताकि इस optocoupler की जांच करने के लिए। अभी यहाँ पर केवल हम लोग optocoupler की ही जांच करेंगे। इस प्रकार का सिस्टम, इस तरीके से जांच आप जो है टेलीविज़न सेट में भी कर सकते हैं, किसी भी S M P S के power supply में जांच कर सकते हैं। और काटने के बाद मल्टीमीटर को 2000 किलो ओम के रेंज में फिट कर देंगे, यानी कि 2 मेगा ओम के रेंज में फिट कर देंगे। और फिट करने के बाद मल्टीमीटर के एक प्रोब को यहाँ फिट करेंगे और एक प्रोब को यहाँ फिट करेंगे। और फिट करने के बाद हम लोग किस प्रकार से इसकी हम लोग जांच करेंगे, वो बिना सप्लाई दिए हुए इस किट को किसी प्रकार का सप्लाई नहीं देना है, और, और किस प्रकार से हम लोग जांच करेंगे उसके बारे में हम लोग समझ पाएंगे। तो यहाँ देखेंगे कि optocoupler के टर्मिनल नंबर तीन और चार पर मल्टीमीटर के लाल और काला तार को फिट किए हैं। लाल तार को टर्मिनल नंबर चार से फिट किए हुए हैं और जबकि काला तार को टर्मिनल नंबर तीन से फिट किए हुए हैं। और जबकि चार नंबर टर्मिनल का कनेक्शन है इधर जाने वाले ट्रैक से काट दिए हैं, कनेक्शन को काट दिए हैं। किस लिए? ताकि ये चेक कर पाए कि ये optocoupler सही है या ख़राब है। और यहाँ मल्टीमीटर को 2000 किलो ओम के रेंज में फिट कर दिए हैं और अभी जो फिट किए हुए हैं तो देखने के किसी प्रकार का कंटिन्यूटी शो नहीं हो रहा है। और अब रह गया कि इधर किसी भी प्रकार का हम लोग सप्लाई नहीं देंगे और बहुत ही इजी वे में यह समझ पाएंगे कि यहाँ लगा हुआ जो optocoupler है वो सही है कि नहीं है। optocoupler की जांच करने के लिए एनालॉग मल्टीमीटर ले लेंगे और एनालॉग मल्टीमीटर के द्वारा यहाँ हम लोग जो है जांच करेंगे। कहाँ जांच करेंगे? तो इस optocoupler के टर्मिनल नंबर दो और एक पर मल्टीमीटर के तार को रखेंगे और जैसे ही रखेंगे तो देखिएगा कि यहाँ जो है इसके तीन और चार नंबर जो टर्मिनल होंगे वो कंटिन्यूटी शो करेंगे, यानी कि यहाँ जो है मल्टीमीटर के मॉनिटर पर नंबर शो होगा। जब यहाँ पर रखेंगे काला तार और यहाँ पर लाल तार रखेंगे, इस मल्टीमीटर को 10 किलो ओम के रेंज में फिट कर देंगे और फिट करने के बाद जब यहाँ जो है मल्टीमीटर के लाल तार को यहाँ फिट कर रहे हैं इसके दो नंबर टर्मिनल पर और काला तार को फिट कर रहे हैं इसके टर्मिनल नंबर वन पर, जैसे ही यहाँ पर रखेंगे तो देखेंगे कि मल्टीमीटर के यहाँ जो जो नीडल है वो आगे की ओर जाएगी और साथ ही साथ यहाँ पर नंबर शो होना चाहिए। तो देखिए यहाँ एक रखे मल्टीमीटर के एक तार को दो नंबर टर्मिनल पर और एक तार को रखेंगे एक नंबर टर्मिनल पर, और जैसे ही रखे तो देखेंगे कि यहाँ जो है इस मल्टीमीटर की नीडल आगे की ओर जा रही है और साथ ही साथ यहाँ पर नंबर शो हो रहा है। अगर ऐसा हो तो ये समझेंगे कि यहाँ जो लगा हुआ जो optocoupler है वो बिल्कुल सही काम कर रहा है। और जब तार को पलट कर जब चेक करेंगे, यानी कि अब काला लाल तार को रखेंगे इसका टर्मिनल नंबर एक पर और काला तार को रखेंगे जब यहाँ, तो ये मल्टीमीटर की सुई आगे की ओर नहीं जाएगी और ना ही यहाँ पर नंबर शो होगा। तो देखिए जब इस तार को पलट कर चेक कर रहे हैं तो यहाँ पर किसी भी प्रकार का नंबर शो नहीं हो रहा है, ना तो इसमें और ना ही जो है इसमें मल्टीमीटर की सुई आगे की ओर जा रही है। और जैसे ही इसके टर्मिनल नंबर दो पर रखेंगे लाल तार और टर्मिनल नंबर एक पर रखेंगे काला तार, तो उस स्थिति में यहाँ जो फोटो ट्रांजिस्टर होगा वो ऑन के पोजीशन में चला जाएगा और यहाँ जो है आपको नंबर शो होगा। तो देखिए यहाँ जैसे ही रखते हैं तो देख रहे हैं कि नंबर शो हो रहा है। तो अगर ऐसा हो कि मल्टीमीटर को, एनालॉग मल्टीमीटर को 10 किलो ओम के रेंज में फिट करने के बाद में यहाँ पर लाल तार और यहाँ पर जब काला तार रखेंगे और यहाँ जब कंटिन्यूटी शो होने लगे और तार को हटाते ही कंटिन्यूटी शो नहीं हो तो ये समझेंगे कि optocoupler बिल्कुल ही सही काम कर रहा है। तो इस प्रकार से हम लोग किसी भी सेट में, चाहे वो टेलीविज़न सेट हो या किसी भी प्रकार का जो है S M P S का power supply हो, उसमें optocoupler लगा लगाया हम लोग बहुत ही इजी वे में दो मल्टीमीटर की सहायता से हम लोग जांच कर सकते हैं कि optocoupler सही रूप से काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है। केवल इसके सिस्टम यही है कि उसके तीन या चार नंबर में से किसी एक लेग को जो है, जो ट्रैक जहाँ भी जा रहा हो उसको उसको डिस्कनेक्ट कर देना है और डिस्कनेक्ट करने के बाद में यहाँ पर मल्टीमीटर को 2000 किलो ओम के रेंज में फिट कर देंगे और यहाँ पर जब मल्टीमीटर को 10 किलो ओम के रेंज में जब चेक करेंगे तो यहाँ पर नंबर शो होना चाहिए, कंटिन्यूटी शो होना चाहिए। यहाँ पर रखेंगे काला तार, यहाँ पर रखेंगे लाल तार, तो कंटिन्यूटी शो होना चाहिए। जब तार को पलट कर चेक करेंगे तो कंटिन्यूटी शो नहीं होना चाहिए। तो थैंक यू वेरी मच जो आपने इस वीडियो को देखने में अपना महत्वपूर्ण समय दिया और हम चाहेंगे कि अगर मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए तो सब्सक्राइब करिए, अब वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करें। धन्यवाद।